आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी samsung का फ़ोन और यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन का कीबोर्ड यहाँ पर आपके फ़ोन की हाफ स्क्रीन में शो होता है, यानी कि कीबोर्ड आपका फुल साइज में नहीं शो होता, यहाँ पर इस टाइप से आपको शो करता है हाफ स्क्रीन में। तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक करेंगे, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को आप ठीक करने के लिए अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आएंगे तो आपको मिलेगा एक ऑप्शन जनरल मैनेजमेंट के नाम से। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जनरल मैनेजमेंट के नाम से ये ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको मिलेगा samsung कीबोर्ड सेटिंग्स के नाम से एक ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद आपको नीचे आना है, नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साइज एंड ट्रांसपेरेंसी के नाम से, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए साइज एंड ट्रांसपेरेंसी वाले ऑप्शन पर। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ से आपके कीबोर्ड का साइज इस टाइप से एडजस्ट हो जाता है। तो यहाँ पर आप इस पॉइंट पर क्लिक करके इसे इस टाइप से स्ट्रेच करिए राइट साइड में, या फिर जो भी अगर आपने किसी और साइज में कर दिया है तो आप इस पॉइंट से इसे फुल कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको मिलेगा डन का ऑप्शन, डन पर क्लिक कर दीजिए। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे आकर रीसेट टू डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पर क्लिक करके रीसेट कीबोर्ड सेटिंग्स पर क्लिक करके नीचे रीसेट पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपका कीबोर्ड यहाँ पर रीसेट हो जाएगा। और अब आप चेक कर सकते हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी ये प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो चुकी है। तो इस तरह से आप अपनी ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।